Hello friends, Madhumitar little kitchen में वेलकम. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। आज मैं शेयर करूंगी कच्चे आम का बहुत बढ़िया सा खट्टा मीठा चटपटा अचार की रेसिपी। खास मसाला के भी साथ शेयर करेंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा। ये वाला जो khatta mitha achar है स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये वाला जो aam ki achar बनाएंगे बिना चीनी के बनाएंगे, परफेक्ट कंसिस्टेंसी भी होगा अचार का और खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा। गर्मी के टाइम में हम लोग आम से बहुत सारा रेसिपी बनाते हैं, लेकिन इस तरीक़ा से कच्चे आम का खट्टा मीठा चटपटा अचार जरूर एक बार ट्राई कर सकते हैं। चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये आम का अचार बनाने के लिए सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे 750 ग्राम जैसा अच्छा आम लिया। कच्चा आम को अच्छी तरह से छिलका निकाल के ऐसे ही थोड़ा थोड़ा बड़ा टुकड़ा में काट लिया। थोड़ा सा बड़ा टुकड़ा में मैंने काटी हूँ। अभी इस अचार के लिए एक खास मसाला बनाते हैं। मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में डाल देते एक चम्मच जैसा राई के दाने, एक चम्मच जैसा सौंफ डालूंगी, थोड़ा सा जीरा डाल देती हूँ, दो ड्राई चिली और डालूंगी थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी मेथी की दाना। अजवाइन थोड़ा सा कम डालूंगी और मेथी भी थोड़ी सी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। मेथी अगर ज़्यादा डालेंगे तो कड़वा हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा मेथी ज़रूर डालना। अभी गैस का हीट कम करके कम से कम एक मिनट तक तो अच्छी तरह से इसको ऐसा ही भून लेना। इसमें से बहुत बढ़िया सा एक सुगंध आएगा तो अभी गैस का हीट बंद करके इसको पीस लेंगे। तो देखिए थोड़ी देर में ये अच्छी तरह से भून गया। अब मैंने इसको निकाल लेती हूँ। अचार में ये वाला मसाला का टेस्ट बहुत बढ़िया सा आएगा। अभी थोड़ा सा इस मसाले को ठंडा कर लेते हैं और मिक्सर पॉट में डाल के तो देखिए मैंने इस तरीक़ा से दड़दड़ा पीस लिया। तो अभी देखिए मैंने उसी कढ़ाई में मैंने डाल देती हूँ एक से डेढ़ चम्मच जैसा सरसों का तेल। सरसों का तेल इस अचार में यूज करेंगे तो अचार का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया सा आएगा। तो सरसों का तेल ही यूज करना है। अच्छी तरह से जब ऑयल गर्म हो जाएंगे, अभी मैंने इसमें डाल ली थोड़ी सी राई के दाने, ऐसा ही खड़े राई के दाने डाल दिया। थोड़ी सी डाल दूंगी मेथी और डाल देती हूँ थोड़ी सी जीरा और थोड़ी सी सौंफ। जो मसाला मैंने भून के रखी थी वही वाला मसाला मैंने थोड़ा सा ऐसे ही साबुत यूज कर रही हूँ तेल के अंदर डाल के। अच्छी तरह से जब मसाला भुन जाएगा अब मैंने डाल देती हूँ इस आम को। एक ही साथ में थोड़ा सा डाल देती हूँ नमक और डालूंगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अभी इसको इस आम को हल्दी और नमक डालने के बाद कम से कम दो मिनट तक अच्छी तरह से ऐसा ही इसको पकाएंगे। इसमें क्या होगा, आम भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और ये थोड़ा सा मतलब फ्राई होने के बाद इसका टेस्ट भी परफेक्ट आएगा। तो बिना ढक के इसको कम से कम दो मिनट तक पकाया। उसके बाद मैंने ढक के पका दिया कम से कम और भी दो मिनट तक। दो मिनट ढकने के बाद देखिए ये जो आम है थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया, मतलब ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा आम सॉफ्ट हो गया। अभी मैंने इस स्टेज में डाल देती हूँ गुड़। तो मैंने 750 ग्राम आम लिया था, उसी हिसाब से दो कप यानी 500 ग्राम जैसा मैंने गुड़ लिया, क्योंकि आम थोड़ा सा खट्टा होता है तो इसीलिए आधा किलो जैसा गुड़ जरूर डालना। ऐसा फिर ये जो अचार बनेगा बहुत ही खट्टा हो जाता है। मतलब 750 ग्राम जैसा आम के लिए मैंने 500 ग्राम जैसा गुड़ लिया। इसमें क्या होगा, ये अचार स्टोर करके भी रख सकते हैं क्योंकि पानी वगैरह बिल्कुल ही यूज नहीं करेंगे और जो गुड़ का टेक्सचर है ना वो परफेक्ट आएगा।
तो देखिए ये गुड़ अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, लेकिन अभी तो गुड़ जो है वो अच्छी तरह से मेल्ट नहीं होती, इसीलिए मैं इसको ढक देती हूँ और गैस का हीट कम करके कम से कम और भी पाँच मिनट तक पकाती हूँ।
पाँच से सात मिनट के बाद चलिए चेक करते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से इसमें उबाला गया और आम भी बढ़िया सा परफेक्ट ये सॉफ्ट भी हो जाएगा। मैं उठा के भी दिखाऊँगी। ये देखिए अभी बहुत ही पतला है, इसके साथ और भी कुछ मसाला डालेंगे, लेकिन आम अभी तक सॉफ्ट नहीं हुआ तो इसलिए और भी थोड़ी देर तक पकाएंगे, लेकिन उससे भी कुछ मसाला डाल देते हैं। जैसे सबसे पहले मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी अदरक की पाउडर। अदरक की पाउडर डालने से इसका जो टेस्ट है ना बहुत बढ़िया सा आता है। थोड़ा सा अदरक पाउडर ज़रूर डालना। एक ही साथ में मैंने थोड़ा सा तीखी वाली मिर्ची पाउडर भी डाल दिया। आप डाल देते एक ही साथ में जो मसाला मैंने बारीक किया था, मतलब जो भुना हुआ मसाला था, वो भी मैंने दो चम्मच जैसा डाल देती हूँ। दो चम्मच जैसा मसाला ज़रूर डालना, क्योंकि इस मसाला का जो टेस्ट है अचार में बहुत ही बढ़िया सा आएगा। तो देखिए ये सब मसाला डाल दिया। अभी मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आप देखिए गुड़ भी अच्छी तरह से उबल आ रही है, मतलब परफेक्ट ही बन गया। अब मैंने एक आम को उठा के दिखाती हूँ कि अच्छी तरह से सॉफ्ट हुआ कि नहीं। तो इसी तरीके से एक बार ज़रूर चेक करना है। तो देखिए अच्छी तरह से जो आम है सॉफ्ट हो गया। तो अभी मैंने इसको ज़्यादा देर तक पकाऊंगी नहीं और एक बार मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। मसाला वगैरह सब अच्छी तरह से मिक्स हो गया। मैं उठा के दिखाती हूँ इसका कंसिस्टेंसी, देखिए इस तरीके का होना है। और इस अचार को ज़्यादा देर तक पकाएंगे नहीं, ऐसा फिर गुड़ बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, ठंडा होने के बाद और भी मतलब गाढ़ा हो जाता है। इस khatta mitha aam ki achar जो है, इसका जो मसाला है बहुत बढ़िया सा टेस्टी बनेगा। इस मसाला डाल के अगर ऐसा ही अचार बनाएंगे तो मैं सर्व करके भी दिखाती हूँ। ये वाला aam ki achar ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। I hope बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। जितना बढ़िया सा परफेक्ट इसका कंसिस्टेंसी है, खाने में उतना ही टेस्टी है। ये वाला अचार को स्टोर करके भी रख सकते हैं दो महीने तक। फ्रिज में नहीं रखना है, ऐसे ही नॉर्मल रखेंगे। थोड़ा अगर धूप दिखा के रखेंगे तो ये वाला अचार और भी टेस्टी लगेगा। बीच में बीच में थोड़ा सा धूप दिखाना है। सो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए।
और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। Bye bye.